हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 Histography इतिहास लेखन का यूनिट सिक्स पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे एक पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में टोटल कितने लेसन्स हैं, इन लेसन के बेसिस पे क्या टॉपिक्स बन सकते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। और इसका बेनिफिट ये होने वाला है कि आपको एग्जाम में टाइम बचेगा, ईजिली आप कवर कर पाओगे अपने चैप्टर्स को, अपने यूनिट्स को, और अच्छे से नंबर ला पाओगे। एक सजेशन आप सभी Students के लिए रहने वाला है कि अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, चाहे फर्स्ट ईयर में हो चाहे सेकंड ईयर में हो, कोई सा भी सब्जेक्ट है mhi 01 से लेकर टेन तक में, सभी की उनके प्लेलिस्ट के अंदर में लास्ट फाइव ईयर की एक वीडियो है जिसके अंदर में लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवाया गया है, ठीक है, आंसर के साथ में सॉल्व करवाया गया और बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है और ऑलमोस्ट उस वीडियो से आपका सिलेबस जो है नाइन्टी परसेंट कवर हो जाएगा। तो उस वीडियो को जरूर देखिए, दो घंटे की वीडियो और नाइन्टी परसेंट सिलेबस कवर हो, बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यूनिट। इस यूनिट के अंदर हम बात करेंगे भारतीय इतिहास लेखन की विभिन्न दृष्टियां, ठीक है, भारत के अंदर में किस प्रकार से इतिहास लेखन लिखा जा रहा था उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो हमारा पहला चैप्टर आता है चैप्टर नंबर नाइनटीन, उपनिवेशवादी इतिहास लेखन। अब देखो, उपनिवेशवादी मतलब क्या, भारत क्या था, ब्रिटेन का गुलाम था, भारत उपनिवेश था ब्रिटेन का, तो ब्रिटेन द्वारा जो इतिहास लेखन लिखा गया उसको हम उपनिवेशवादी इतिहास लेखन कहते हैं, ठीक है। तो ब्रिटेन ने इस तरीके से लिखा अपना इतिहास लेखन। इसका जो पहला मेन क्वेश्चन बनता है, उपनिवेशवादी इतिहास लेखन है क्या, यही क्वेश्चन रहता है। तो ब्रिटेन ने इस प्रकार से लिखा कि भारत के लोगों को अपना खुद का इतिहास के बारे में पता नहीं था, उनको इतिहास लिखना नहीं आता था, तो ब्रिटेन ने हमारा इतिहास लिखा, इस तरीके से उन्होंने प्रिडिक्ट किया, ठीक है। उन्होंने अपने आप को सुपीरियर दिखाया अपने इतिहास लेखन के अंदर में। और कई जगह पे तो आप ये पढ़ोगे तो जो लोग जिन लोगों ने इतिहास लिखा वो कई बार भारत आए नहीं थे, उन्होंने सिर्फ सुने सुनाए बातों के बेसिस पे ही इतिहास लिखा गया और कई सालों तक विदेशों के अंदर में हमारे इतिहास को पढ़ाया गया उनके द्वारा, जो कभी भारत आए नहीं थे उन्होंने इतिहास लिखा और उन्होंने पढ़ाया, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे इतिहास लेखन की बात आती है। तो क्वेश्चन इसके अंदर में ये बनता है कि उपनिवेशवादी इतिहास लेखन क्या है, उसको आपको यहाँ पे डिफाइन करना होगा। अगला जो हमारा चैप्टर रहता है चैप्टर नंबर ट्वेंटी, राष्ट्रवादी इतिहास लेखन क्या है। अब देखो, राष्ट्रवादी विचारधारा होती है जहां पे हम राष्ट्र को प्रमुखता देते हैं कि राष्ट्र इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो राष्ट्र है, देश है, वो इंपॉर्टेंट है, हमें उसको उसकी बात करते हैं। तो राष्ट्रवादी विचारधारा किस प्रकार की थी उसको लेकर यहाँ पे एक टॉपिक बन जाता है। इसके अंदर में जो क्वेश्चन बनता है वो कंपैरिजन बेस्ड क्वेश्चन बनता है, उपनिवेशवादी विचारधारा और राष्ट्रवादी विचारधारा के बेसिस पे समानता है, अंतर क्या है, दोनों की क्या माननी थी, आइडियोलॉजी क्या थी, उसके बेसिस पे बन जाता है। तो ऊपर में आपने उपनिवेशवादी पढ़ा, नीचे में राष्ट्रवादी पढ़ा, दोनों को मिलाओ और यहाँ पे लिख दो, तो यहाँ पे उपनिवेशवादी राष्ट्रवादी विचारधारा करके क्वेश्चन बन जाता है। और पीछे कई बार क्वेश्चन पेपर में आया भी है, लास्ट फाइव ईयर के अंदर में आप देख पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन रहता है। अगले हम चैप्टर की बात करें तो चैप्टर नंबर इक्कीस, संप्रदायवादी, जो संप्रदायवादी होती है ना, संप्रदाय कहते हैं, सांप्रदायिक दंगे हो गए, तो संप्रदायवादी प्रवृत्तियां क्या है, मतलब देखो हिंदू मुस्लिम के आधार पर जो इतिहास लेखन लिखा गया, ठीक है, कि ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, ये सिख है, ये ईसाई है, उसके बेसिस पे जो इतिहास लिखा गया उसको संप्रदायवादी प्रवृत्तियां के तौर पर देखा जाता है, उसको इतिहास लेखन के अंदर में संप्रदाय संप्रदायवादी इतिहास लेखन कहा जाता है, ठीक है, जहां पे जाति धर्म को मेन घुसाया जाता है, इंक्लूड किया जाता है, उसकी भी हम यहाँ पे बात करते हैं। अगला चैप्टर जाता है चैप्टर नंबर बाईस, ठीक है, जहाँ पे हम बात करते हैं मार्क्सवादी दृष्टिकोण की।
मार्क्सवादी दृष्टिकोण की यहाँ पे बात करें तो भारत के अंदर में मार्क्सवादी दृष्टिकोण किस प्रकार का था, भारत के राष्ट्रवाद को मार्क्सवादी ने किस प्रकार से दर्शाया, ठीक है, भारत के नवजागरण, जो नया जन जागृति हुई, नवजागरण की शुरुआत हुई, तो वहां पे मार्क्सवाद का क्या रोल रहा। या फिर यहाँ पे एक बन जाता है कि मार्क्सवादी इतिहास लेखन के अंदर में डीडी कोसाम्बी ने क्या लिखा, ठीक है, डीडी कोसाम्बी जो थी उन्होंने क्या लिखा उसके बारे में यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। तो ये टॉपिक्स रहती है, इसको आप पढ़ोगे तो मार्क्सवाद के ऊपर में ही पूरा टॉपिक है, आपको समझ में आएगा और अच्छे से आप लिख पाओगे। अगला जो यहाँ पे चैप्टर रहता है चैप्टर नंबर 23, जहाँ पे हम बात करते हैं कैम्ब्रिज स्कूल की। कैम्ब्रिज स्कूल क्या है, तो कैम्ब्रिज स्कूल ने उपनिवेशवाद को पूरा, जो मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी का उपनिवेशवाद की विचारधारा था उसको यहाँ पे पूरा दिखाया, ठीक है, किस तरह की विचारधारा रही, उपनिवेशवाद की विचारधारा क्या है वो पूरा यहाँ पे दिखाया और वहाँ पे सपोर्ट करता हुआ दिखाता है कि उपनिवेशवाद की विचारधारा ये है, इस प्रकार से ऐसी है, तो इसको सपोर्ट करते हुए यहाँ पे कैम्ब्रिज स्कूल ने दिखाया। तो इस वाली विचारधारा को आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। कैम्ब्रिज स्कूल है क्या, तो मान लो एक स्कूल है, उसके अंदर में कुछ इतिहासकारों का समूह है, ठीक है, जिन्होंने अलग अलग टॉपिक पे, मुद्दों पे वहां पे लिखने की शुरुआत करी और इस ये एक तरह से बायस्ड है ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रति, क्योंकि ज़्यादातर जो इतिहासकार थे वो ईस्ट इंडिया कंपनी से जुड़े हुए थे, ठीक है, उनके बेसिस पे, उनके स्रोत के आधार क्या थे, ईस्ट इंडिया कंपनी के स्रोत थे, तो उसके कारण से यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए अच्छी अच्छी बातें यहाँ पे लिखते हुए मिलती है कैम्ब्रिज स्कूल के इतिहासकारों के द्वारा, ठीक है। तो इस यूनिट के अंदर में पूरा हमें ये पढ़ना था दोस्तों। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, ठीक है। और भी अगर आगे इस वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और कुछ भी अगर लगता है आपको कि मुझे ऐड करने की जरूरत है इन वीडियोस के अंदर में तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं उसके हिसाब से अपने वीडियो को मॉडिफाई करूँगा। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.